नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि ओमेसिक 20 कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है ओमेसिक 20 कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और ओमेसिक कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं ओमेसिक एक ब्रैंड नेम है ओमेसिक कैपसूल के अंदर सौल्ट कंपोजिशन ओमेप्राजोल 20 mg होता है ओमेसिक कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है ओमेसिक कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर ओमेसिक कैपसूल का उप्योग किया जाता है Omesic Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़े से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है, जैसे दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़े से पेट में जलन, पेट दर्ध या पेट में अल्सर हो सकत इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. Omestic Capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो। इसलिए आपका Dr. Omestic Capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा Omestic Capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger Ellison syndrome को treat करने के लिए भी Omestic Capsule का उपयोग किया जाता है। Jolinger Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Omestic Capsule की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Omestic Capsule की वज़से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे पेट दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोरों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्त होने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा Omestic Capsule की वज़से कुछ व्यक्तियों में Cubs की समस्या भी हो सकती हैं। कैपसूल को लेने से Osteoporosis होने का जोखिम अधिक हो जाता है। Osteoporosis होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है। Omecic Capsule की वज़से Osteoporosis तभी होता है जब Omecic Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Omecic Capsule को ले रहे हैं तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमिन्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धुप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की ओमेसिक कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेल होता है। हो सकती है। इसलिए आपको ओमेसिक कैपसूल को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ओमेसिक कैपसूल का सेवन करना रेक्मेंडेल नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ओमेसिक कैपसूल को लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ओमेसिक कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। जड़ स्तनप जे से पहले डॉक्तर पाल से ओमेस्큼ि जड़ campeने महिलाओं आम पर रही महिल झाज़ने से टल आखोल दतर सकते से फिन जड़